हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एसएससी बी में। सो SSC MTS 2022 और 2023 2023 में ही आएगा दोनों, इसीलिए बहुत से बच्चों ने फॉर्म भरा ही होगा। आपने पता था जो शुरू में वैकेंसीज आई थी वो आपको साढ़े दस हजार तक देखने को मिली थी, ग्यारह हजार तक देखने को मिली थी। उसके बाद एक हजार जो इसमें पोस्ट है वो और बढ़ा दी गई है। उसके तीन चार दिन बाद आपने देखा होगा कि यहाँ पे जो टेंटेटिव वैकेंसीज थी एसएससी ने उसका भी यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया था, जिसमें एक हजार जो वैकेंसीज थी उसमें वृद्धि देखी गई। तो 12,500 समथिंग अभी वैकेंसीज हैं हमारे एमटीएस और हवलदार के लिए। हवलदार की वैकेंसी सेम रही है, 540 थी समथिंग और यही है अभी तक, लेकिन जो एमटीएस है उसमें वैकेंसीज बढ़ चुकी हैं। SSC MTS टेंथ लेवल का एग्जाम है, 10 से 25 और 10 से 27 वर्ष के दो एज ग्रुप होते हैं इसमें। तो बहुत से बच्चों ने ये फॉर्म भरा होगा। तो यहाँ पे अगर आप फॉर्म भर रहे हो दस हज़ार, तो उसमें बारह हज़ार वैकेंसीज है, तो ऑब्वियसली 10 लाख बच्चों अनुमानित इसमें एग्जाम भरेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जानना जरूरी है आप लोगों ने कि जब आप ये फॉर्म भर रहे हो, बारह चीजें आपको यहाँ पे जाननी है, क्योंकि 2022, 2022 में जब आपने इसका प्री देखा था 2021 का, तो वहां पे कोई चेंज नहीं था, लेकिन अब कई बदलाव हो चुके हैं जो कि हमने इस वीडियो में देखने हैं। 12 बदलाव ऐसे हैं जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। पहला तो आप लोगों ने यहाँ पे पैटर्न देख लेना है कि भाई क्या पैटर्न था पिछले बार का और इस बार का पैटर्न क्या है। पिछले बार का पैटर्न अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे आपने देखा होगा क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके, ये आपके होते थे 25, 25, 25 और 25, ये हो गए यहाँ पे आपके 100 क्वेश्चन और यही होते थे आपके मार्क्स। टाइम यहाँ पे मिलता था 90 मिनट का, ठीक है, और इसी के ही आधार पर आपकी मेरिट लगती थी। और यहाँ पे एक मेंस में, यानी कि जो पेपर टू होता था, जो कि कुछ दिनों के बाद होता था, कुछ महीनों के बाद होता था, तो यहाँ पे आपको एसे और लेटर लिखना होता था और ये 50 मार्क्स का होता था, जिसमें से आपको 20 मार्क्स लाने बहुत जरूरी हैं। और ये सिर्फ क्वालिफाइंग होता था, इसके मार्क्स नहीं जुड़ते थे। तो बस ये है आपका प्री के हिसाब से ही लगता था। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव को हटा दिया गया है, लिखने वाले पेपर को हटा दिया है। अब आपके जो पेपर है उसके दो फेज हैं, सेशन वन और सेशन टू। सेशन वन आपका न्यूमेरिकल और मैथमेटिकल एबिलिटी और दूसरा आपका रीजनिंग। अब ये दोनों के 20-20 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जो कि 40 क्वेश्चन हो जाएंगे और हर क्वेश्चन 3 मार्क्स का होगा यहाँ पे, यानी कि ये हो गए आपके कितने 120 मार्क्स, यानी कि 40 क्वेश्चन आपके 120 मार्क्स के। टाइम आपको मिलेगा यहाँ पे 45 मिनट का। दूसरा सेशन जो होगा आपका उसमें जीके और इंग्लिश पूछी जाएगी, जो कि 50 क्वेश्चन होंगे, यानी कि 25 क्वेश्चन जीके के, 25 क्वेश्चन इंग्लिश के। इनके भी तीन तीन नंबर है, तो ये 150 नंबर के हो गया। तो ये जो 120 नंबर है और पेपर टू में 150 नंबर है, ये आपने ध्यान रखना कि पेपर वन में आपके हैं 120 नंबर, पेपर टू में है आपके 150 नंबर। इसके लिए भी आपके पास 45 मिनट का अलग से टाइम है, चाहे आप 45 मिनट इसमें पूरा लगा दो, चाहे इसमें पूरा लगा दो, आपकी मर्जी है, ओके। लेकिन आप यहाँ पे ध्यान देना, क्या हो गया है इस बार बदलाव? टाइमिंग अभी भी 90 मिनट है, लेकिन 90 मिनट को उन्होंने बांट दिया है किसमें, दो फेज में, दो फेज में इसको बांट दिया है। अब यहाँ पे देखोगे आप जो ये 25-25 यहाँ पे आप देख रहे हो ना, ये 25-25 ये हो गया यहाँ पे क्या, ये हो गया आप क्या, ये हो गया आपका यहाँ पे 50 क्वेश्चन जो कि 150 मार्क्स के हैं। जो आपकी मेरिट लगेगी वो इसके आधार पर लगेगी, इसके आधार पर नहीं लगेगी। एसएससी ने ऐसा लिखा हुआ है। तो अब हम जानते हैं कि हमने 12 चीजें कौन-कौन सी ध्यान देनी है। ये हो गया आपका एग्जाम का पैटर्न सेशन 1 और सेशन 2। अब मैं आगे, आगे बताऊंगा कि भाई क्या आपने करना है क्या नहीं करना है। अब ये देखिए यहाँ पे, अब आपको यहाँ पे चीजें दिख जाएंगी कि भाई पहली बात क्या बोल रहा है कि कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जाम होगा वो आपका होगा एमसीक्यू वाइज। एमसीक्यूज आप देख रहे हो, ऑब्जेक्टिव टाइप, एमसीक्यूज टाइप, जो कि आपका इंग्लिश और हिंदी में होगा। हालांकि इंग्लिश का पेपर तो सिर्फ इंग्लिश में ही होगा। और 13 रीजनल लैंग्वेजेस जो कि जो रीजनल लैंग्वेज जहां पे बोली जाती होगी वो वहां पे बोली जाएगी सेशन 1 में। और सेशन 2 में जो जीए का पेपर है उसमें आपको 13 रीजनल लैंग्वेज मिल जाएगी, लेकिन इंग्लिश का इंग्लिश में ही आएगा। तो आप ध्यान देना यहाँ पे पहला पेपर जो आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग का है, ये आपका पेपर 1 है, और जीके और इंग्लिश जो कि ये आपका पेपर 2। ओके, तो ये आप यहाँ पे ध्यान देना इस चीज का। ये सिर्फ यहाँ पे रीजनल लैंग्वेज का बोल रहा है, ये आपको जरूरी नहीं है। जिसके, जिस बच्चे को लगता है कि हिंदी में सर आएगा, इंग्लिश तो इंग्लिश में ही आएगी ना, इंग्लिश का हिंदी तो नहीं कर सकते। There will be no negative marking in session 1। जो ये पेपर 1 है जिसमें आपके 20-20 क्वेश्चन थे ना, 40 क्वेश्चन थे 120 मार्क्स के, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपने मैक्सिमम सारे के सारे करने हैं। पहले सही को करना, उसके बाद क्या करना, जो रह गए हैं उसमें देखना कि संभावित कौन सा आंसर हो सकता है। जो संभावित आंसर होगा उस आंसर को लेके आना और उस आंसर को टिक लगा देना, ठीक है, एलिमिनेट कर देना पहले। जैसे मान लो कोई op-, चार ऑप्शन है और आपको पता है कि यार ये दो तो बिल्कुल भी नहीं हो सकते, तो आपके राइट करने के चांसेस कितने हो चुके हैं, 50% हो चुके हैं। एटलीस्ट आपके राइट होने के चांसेस बढ़ तो जाएंगे ना। आपने करना है, वैसे भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो पेपर 1 के सारे के सारे क्वेश्चन करके आने हैं, 40 क्वेश्चन करके आने हैं, 45 मिनट का आपको टाइम मिलने वाला है। पेपर 1 में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। लेकिन अगर सेशन 2 की हम लोग बात करें तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है 1 मार्क्स की, यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो तो आपके 1 मार्क्स कटेंगे। एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, 3 नंबर का, और कितने मार्क्स कटेंगे आपके यहाँ पे 1, तो यानी कि आपके यहाँ पे कितने मार्क्स कट रहे हैं, 4 मार्क्स कट रहे हैं। इस बात का आप ध्यान देना। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं तो 0.33 यहाँ पे क्या हो जाएगी, 1/3 नेगेटिव मार्किंग है, क्योंकि 3 नंबर का एक क्वेश्चन है ना, 3 नंबर में से और अगर गलत हुआ तो 1 कटेंगे, तो 3 नंबर तो वो गए गए जिसके वो, जो उसके मार्क्स के साथ साथ में एक और जब कट रहा है आपका तो 4 गए ना, तो 4 मार्क्स आप खो दोगे। तो कोशिश करना सेशन 2 में आप यहाँ पे पेपर जो आप दे रहे हो वो आपने गलत नहीं करना है। गलत कर भी रहे हो तो बहुत कम चांसेस रखना, नहीं आता है छोड़ देना, लेकिन बिल्कुल भी अटेम्प्ट मत करना, क्योंकि आपके 3 नहीं जा रहे, आपके 4 जा रहे हैं। 3 तो उसके मार्क्स थे ही थे, और एक जो आपने यहाँ पे उसको, अ, ग्राउंड करने के बाद गवाया है, 4 मार्क्स आपके जा रहे हैं। इसको हम बोलते हैं 1/3, यानी कि 0.33 नेगेटिव मार्किंग। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो बच्चे का परफॉर्मेंस होगा सेशन 1 में, इसे सबसे पहले देखा जाएगा, हालांकि इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान देना, ये जो पेपर वन है ना, जो कि मैंने आप लोग को यहाँ पे बताया था, जो ये हमारा पेपर वन है, ओके, ये जो हमारा पेपर वन है, अब हो जाएगा यहाँ पे पेपर टू के बारे में बात करते हैं। देखिए यहाँ पे पेपर वन है जो आपका और पेपर टू है आपका। पेपर वन सिर्फ क्वालिफाई इन नेचर में है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, 120 का होगा, ये आपका 150 का है। ये आप यहाँ पे देख रहे हो I think. देखिए ये पेपर वन 120 नंबर का है और इसमें आप 120 भी लाते हो तो आपको कोई फायदा नहीं होने वाला है, आपको इसे सिर्फ क्वालिफाई करना है। आप 50 40 50 नंबर इसमें ले आना तो ये आप क्वालिफाई कर लोगे। ये 120 में से 120 भी लाते हो तो कहीं नहीं जुड़ेगा। लेकिन मान लीजिए अगर आप इसमें पेपर वन में क्वालिफाई नहीं होते, आपके 20 मार्क्स आते हैं, तो अगर आपने उसमें दूसरे वाले पेपर में 150 में से 150 भी किए होंगे अगर, तो भी आपका ये पेपर चेक नहीं होगा। पेपर वन में पास होना तभी जाके पेपर टू का पेपर चेक होगा, ये ध्यान रखना। पेपर वन में आपने कुछ नहीं करा और आप सोच रहे थे कि मेरा पेपर टू तो बहुत अच्छा गया है, मैं हो जाऊंगा, नहीं होगा। पेपर वन को क्वालिफाई तो जरूर करो, चालीस नंबर तो लेके आना ही आना, चालीस नंबर तो लाना ही, पक्का लाना है। चालीस नंबर लाओगे उसके बाद इस पेपर के लिए करना, पेपर टू के लिए जितना करना है, जो आपके डेढ़ सौ मार्क्स हैं उसके लिए करना। डेढ़ सौ में से एक सौ बीस लाए तो आपका सिलेक्शन पक्का है, हंड्रेड परसेंट है। ओके, अब यहाँ पे आपको बता चुका हूँ, ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि भाई पेपर वन का जो आपका पेपर चेक होगा उसमें क्वालिफाई होने के बाद ही पेपर टू चेक होगा, चाहे आप पेपर टू में जितने भी लाए पेपर वन आपको क्वालिफाई होना चाहिए। फिर दूसरा है आपका यहाँ पे एमटीएस की पोस्ट के लिए यहाँ पे separate category wise, state union territory wise cut off लगनी है, ठीक है। इन सेशन टू, सेशन टू में आप जितने भी मार्क्स लेके आओगे यहाँ पे उसके हिसाब से आपकी मेरिट लगेगी एमटीएस की। और हवलदार की बोल रहा है कि भाई हवलदार की जितनी वैकेंसीज होंगी, जैसे कि आपकी कितनी वैकेंसी, साढ़े पाँच सौ वैकेंसी, छह सौ मान लीजिए, तो छह सौ का यहाँ पे पांच गुना यहाँ पे बुलाया जाएगा, तो यानी कि तीन हजार बंदों को ये लोग पास करेंगे। और ये तीन हजार बंदे पीईटी और पीएसटी, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जिसमें यहाँ पे साइकिलिंग वाइकलिंग होती है, ठीक है, और यहाँ पे हो गया फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जिसमें आपका हाइट, वेट और चेस्ट होता है। तो ये तीनों और ये होने के बाद आपको यहाँ पे किसमें लिया जाएगा, हवलदार में लिया जाएगा। ओके, तो ये जो हवलदार की पोस्ट है इसमें आपको पांच गुना बुलाया जाएगा। इसके बाद दोबारा से यहाँ पे इनकी मेरिट लगनी है, दोबारा से इसकी फाइनल मेरिट लगेगी पेपर टू के हिसाब से ही, जो पेपर टू आता है, क्योंकि इस बार यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव पेपर नहीं है। तो आप यहाँ पे देख लीजिए कि भाई जो आपका सिलेक्शन होगा सिर्फ और सिर्फ पेपर टू के हिसाब से होगा, पेपर वन का कहीं भी संबंध नहीं है, सिर्फ क्वालिफाई करना है आपने, यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है। अब यहाँ पे क्या बोलता है कि भाई जो एमटीएस है उसमें दो एज ग्रुप होते हैं, एक अठारह से पच्चीस और अठारह से सत्ताईस, ठीक है, ये देख लीजिए अठारह से सत्ताईस। अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो कमीशन है वो कमीशन क्या करेगा, वो कमीशन यहाँ पे सेपरेट एज ग्रुप वाइज और कैटेगरी वाइज यूनियन टेरिटरी और स्टेट के हिसाब से यहाँ पे क्या निकालेगा, कट ऑफ निकालेगा, कट ऑफ जारी करेगा। ये देख लीजिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि भाई यहाँ पे हम लोग कट ऑफ जो जारी करेंगे वो हम सेपरेट एज वाइज करेंगे। यहाँ पे देखिए अठारह से पच्चीस का अलग रिजल्ट आएगा। आपने अठारह से पच्चीस वाला फॉर्म भरा हुआ है, आप अपने रिजल्ट अठारह से सत्ताईस वाले देखोगे तो आपका नाम नहीं होगा। अठारह से सत्ताईस वाले में आपने फॉर्म भरा होगा, अठारह से पच्चीस वाले में आप अपना रिजल्ट देखोगे नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे आप ध्यान रखना जब आप फॉर्म भरोगे कि आपने कौन से एज ग्रुप में भरा हुआ है, दोनों में भरा है तो दोनों भरा का देख लेना आप लोग।
मार्क्स जो भी स्कोर करे हैं कैंडिडेट ने कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में, तो यहाँ पर ये नॉर्मलाइज होंगे। मान लीजिए यहाँ पे 36 सीट्स, टोटल 36 शिफ्ट में एमटीएस का एग्जाम होगा, तो 36 शिफ्ट को नॉर्मलाइज करेंगे। नॉर्मलाइज करने के बाद आपके मार्क्स आएंगे। क्या पता आपका जो शिफ्ट था बहुत हार्ड हो तो आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। अगर, अगर क्या है आपका बहुत सिंपल पेपर आया था तो आपके मार्क्स कम हो जाएंगे। तो ये जो नॉर्मलाइजेशन का मेथड है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जो इन्होंने नोटिस दिया है, ये नोटिस नंबर है जो कि मैंने यहाँ पे कर दिया है, आप एसएससी के इसमें देख सकते हो। बट आपको पर्टिकुलरली यहाँ पे देखना है कि नॉर्मलाइजेशन का जो क्राइटेरिया है वो अपनाया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका बहुत पेपर सिंपल आ गया तो आपका हो जाएगा इस बार, ऐसा नहीं होता। तो ये नॉर्मलाइजेशन होता है, मार्क्स कम हो ज्यादा हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए आंसर की एसएससी ने जारी करी, आपने पेपर दिया, फिर आपके आंसर की आ गई। आंसर की आने के बाद आपको लगा कि भाई ये आंसर तो गलत है, मैंने तो बुक में ये पढ़ा था। आप ये याद रखना कि ऑनलाइन सोर्स आप मत दे देना कि आपने नेट में ये पढ़ा था, आपको किसी किताब की फोटो भेज खींच के आपको भेजना पड़ेगा, उसका आईएसबीएन नंबर भी वो लोग वहां पे चेक करेंगे। तो देखिए आंसर की जब आई आपकी तो आप अपना रिप्रेजेंटेशन दे सकते हो, ठीक है, आप अपना ऑनलाइन रिप्रेजेंटेशन दे सकते हो जब ऑनलाइन करेक्शन विंडो खुलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, प्रत्यावेदन जिसे बोलते हैं हम, सौ रुपए की फीस है वो आपको देना पड़ेगा। अब यहाँ पे समझिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि अगर आपने अपना प्रत्यावेदन लेटर से अलग से भेजा है, एप्लीकेशन भेजा है, ईमेल भेजा है, तो ये उसको एंटरटेन नहीं करेंगे। जब मान लीजिए अब ये बोलेंगे 12 से लेकर 15 तक, 15 अप्रैल तक SSC MTS का आंसर की का रिप्रेजेंटेशन आप भेज सकते हो। तो इसी टाइम के बीच में जो विंडो यहाँ पे खुली होगी, जो यहाँ पे लिंक दिया होगा, उस पर जाकर आप करिए, अपनी जो बुक है उसकी फोटोकॉपी, फोटो यहाँ पे डालिए और यहाँ पे आईएसबीएन नंबर डालिए, जो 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 चीजें होती हैं सौ रुपए का इसमें चालान करिए और उसके बाद आपका जो एक तरीके से आप ये बोल सकते हो जो आपकी एप्लीकेशन है वो वहां पर जाएगी, वो लोग देखेंगे उसके बाद, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान रखिए, आप लेटर एप्लीकेशन से मत भेजना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि भाई अब हमने अपना रिप्रेजेंटेशन तो भेज दिया, आपने जो बुक में पढ़ा था आपने भेज दिया, लेकिन आप ये मान लो कि वो सही हो, वो लोग भी उसको माने, ये जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे देख लीजिए जो लास्ट डिसीजन होगा वो कमीशन का ही होगा। मोस्ट ऑफ द केसेस में वो बच्चे की बात मान लेते हैं, क्योंकि वो ये मानते हैं कि बच्चे ने मेहनत की है, बच्चे ने रिप्रेजेंटेशन अगर किया है तो ऑब्वियसली किसी ने किसी ने किसी बुक से पढ़ा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान देना कि जैसे आपने आंसर की देखी और आपने आपने पता लगाया कि भाई कमीशन का आंसर गलत है, तो आपने यहाँ पे कमीशन ने लिखा था बी और आपने यहाँ पे सी टिक करके आए थे और आपने बोला कि नहीं यहाँ पे सी है, तब एसएससी को भी लगा कि यार हाँ सही होगा, तो एसएससी क्या सबके बढ़ा देगी? नहीं, वो सिर्फ आपका ही बढ़ाएगी, क्योंकि आपने प्रत्यावेदन कराया। क्योंकि कई बार जो इनका आंसर होता है वो किसी और बुक के हिसाब से होता है, किसी और बुक के सोर्स के हिसाब से होता है, और जो आपने भेजा है इसका सोर्स अलग होता है, तो आपके हिसाब से वो सही है और इनके हिसाब से वो सही है, तो ये बाकियों के लिए भी सही है। अगर बाकी किसी ने भी प्रत्यावेदन नहीं दिया तो वो उनका ठीक नहीं होगा, जिसने प्रत्यावेदन दिया है केवल उसी का ही ठीक होता है। ये चीज आप यहाँ पे ध्यान देना। तो ये कुछ बारह बातें थी जो कि मैंने आप लोगों को बताई। तो अब आप यार ध्यान देना कि भाई आपने पेपर टू ही क्या करना है, एक तरीके से पेपर टू में ही सबसे अच्छा परफॉर्मेंस देनी है। और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, SSC B Telegram channel, SSC B Telegram channel ये आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं सारे की सारी जो इन्फॉर्मेशन है जो कि हमारे SSC MTS से रिलेटेड है मैं यहाँ पे देता हूँ, क्वेश्चंस देता हूँ, जो भी एग्जाम्स में जाते हैं उन सभी के बारे में मैं यहाँ पे आपको जी के क्वेश्चन वहाँ पे देता रहता हूँ, नोट्स भी देता हूँ, तो आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो SSC B Telegram channel को आपने ज्वाइन करना है, ठीक है, ये आपको जरूर फायदा देगा। तो ये कुछ बारह बातें थी जो कि मैंने आपको बताई। और भी कुछ बातें जो आप ऐड करना चाहते हो आप मुझे कमेंट में जरूर लिखो, ठीक है, तो मैं उस पर वीडियो, एक डेडिकेटेड वीडियो जरूर बनाऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. SSC B Telegram channel को जरूर ज्वाइन करें आप लोग।